हेलो दोस्तों, मैं rishi anand आप लोगों का स्वागत करता हूं मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Vedic Ganit. तो दोस्तों ये data interpretation for CAT Arun Sharma solution series चल रही है। तो दोस्तों इस सीरीज़ में आपको how to prepare for data interpretation for CAT जो बुक है ये arun sharma के द्वारा लिखी गई बुक है, इसी बुक का आपको यहाँ पे सॉल्यूशन देखने को मिलने वाला है। ये लेक्चर नंबर 13 है और इस लेक्चर में हम लोग नया डीआई लेने वाले हैं। हर लेक्चर में एक नया डीआई लेते हैं और इस data interpretation से रिलेटेड जो क्वेश्चन है हमारे क्वेश्चन नंबर 18 से लेकर क्वेश्चन नंबर 22 तक है, ठीक है। और ये जो data interpretation हम लोग ले रहे हैं, ये आपका यहाँ पर ये वाला data interpretation लेंगे हम लोग, जो कि बार चार्ट से रिलेटेड है, ठीक है। तो दोस्तों जो भी भाई बंधु एसएससी सीजीएल का प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर सीएचएसएल के एग्जामिनेशन का या फिर सीपीओ के एग्जामिनेशन का या फिर ibps bank po clerk हो गया या फिर sbi bank po clerk हो गया या फिर आपका कोई भी मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो गया, तो ये वीडियो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। साथ ही साथ ये किताब भी उनके प्रैक्टिस के लिए काफ़ी अच्छी बुक है, तो इससे वो प्रैक्टिस कर सकते हैं अपना, ठीक है। तो चलिए, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि ये वाला data interpretation हम लोग लेने वाले हैं इस वीडियो में, तो चलिए देखते हैं सवाल कैसे हैं और उनका सॉल्यूशन करते हैं। हाँ तो दोस्तों जो सवाल है वो हमारे स्क्रीन पर है। Direction for the questions 18 to 22. Study the following bar chart figure 3.10 carefully and answer the answer the questions below. ठीक है, देखिए यहाँ पर एक हमारे पास एक बार चार्ट दे रखा गया है और उसी से रिलेटेड जो हमारे पास जो सवाल है ना उसको हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला जो सवाल है ये जो आपको दे रखा गया सेल्स टर्नओवर दे रखा गया किसका, पाँच कंपनीज का, किसमें आपको करोड़ में, ठीक है। क्लियर हो गया बार चार्ट। यहाँ पर 2012 से 13 और 11 से 12 का दे रखा गया, ठीक है। अब चलिए सवाल देख लेते हैं। What is the approximate difference between the average sales turnover for all the companies put together between the years 2011 to 12 and 2012 to 13, ठीक है। देखिए यहाँ पर सवाल में ही बोला जा रहा है कि अप्रोक्सीमेट डिफरेंस निकालना है between the average sales turnover of all companies. सारे कंपनीज का जो हमारा जो एवरेज सेल्स टर्नओवर होगा वो हमें निकालना है, अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज निकालना है। और साल जो हम लोग लेंगे 11 से 12 लेंगे और 12 से 13 लेंगे, समझ गए। इन दोनों के बीच का डिफरेंस हमें निकालना और उसका एवरेज निकालना। समझ गए होंगे सवाल को। अब अगर जब हम लोग बार चार्ट की तरफ नजर डालते हैं तो क्या पाते हैं कि सारे जो वैल्यूज है ना वो हमारे किसमें, डेसिमल में। आप समझ सकते हो कि डेसिमल में जब लोगे तो आपको वो सॉल्व करने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आने, कैलकुलेशन में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली। तो आप एक काम कर सकते हैं, यहाँ पर जो है ना सबका आपको एक, एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू ले लेना, क्योंकि यहाँ पे हमें पहले से ही बोला जा रहा है कि हमें अप्रॉक्सीमेट वैल्यू निकालना है, अप्रॉक्सीमेट डिफरेंस निकालना है, ठीक है। तो हम सबका एक नियरेस्ट वैल्यू ले लेंगे, फिर उसके बाद अगर हम सॉल्व करने जाएंगे तो हमें इस डेसिमल से तो थोड़ा सा आसान पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं।
और एक काम कर सकते हैं कि सबका हम लोग डिफरेंस निकाल लेते हैं, सारे जो बार चार्ट है ना सबका जो आपस में, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये आपका बारह तेरह दो हज़ार बारह तेरह और ये ग्यारह बारह है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का हम लोग डिफरेंस निकाल लेते हैं। फिर उसी तरह से जीएम में जो आपको जीएम कंपनी में इन दोनों का हम लोग डिफरेंस निकाल लेते हैं, मारुति में इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं, हिंदुस्तान मोटर्स में इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेते हैं और हुंडई में इन दोनों का निकाल लेते हैं। फिर उसका सबको जोड़ के और उसके बाद पाँच से डिवाइड कर देंगे तो हमारा एवरेज आ जाएगा। ये एक तरीका बहुत ही आसान है, ठीक है। तो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू भी लेना है और उनका डिफरेंस हम लोगों को यहीं पे निकाल लेना है, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ पे समझिएगा, सब में क्या हो रहा है आपका इंक्रीज हो रहा है, बस एक मारुति में क्या हो रहा है आपका डिक्रीज हो रहा है। तो जब मारुति में जो डिक्रीज हो रहा है यहाँ पर हम लोग क्या ले लेंगे, निगेटिव वैल्यूज ले लेंगे, बाकी सब में क्या ले लेंगे हम लोग पॉजिटिव ले लेंगे, ठीक है। तो जब हम होंडा का निकालने आते हैं तो होंडा का ये कितना ले लेंगे हम लोग एट फोर्टी एट ले सकते हैं, ठीक है। और ये कितना ले सकते हैं हम लोग ग्यारह सौ ग्यारह सौ तेईस ले सकते हैं। तो अगर इन दोनों का अगर डिफरेंस निकालोगे तो ये लगभग आ जाएगा आपका कितना अप्रॉक्सीमेट हमें लेना है, ये आ जाएगा आपका टू सेवेंटी फाइव, ठीक है। यहाँ पर कितना आ जाएगा डिफरेंस टू सेवेंटी फाइव आ जाएगा। उसी तरीके से जीएम का अगर लोगे तो जीएम का भी आ जाएगा आपका वन सिक्सटी थ्री आ जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से जब मारुति का लोगे तो मारुति का आ जाएगा माइनस फोर्टी नाइन, मैंने क्या बोला इसका निगेटिव में लेना तो ये जाएगा आपको माइनस फोर्टी नाइन। उसी तरह से हिंदुस्तान मोटर्स का आ जाएगा आपको एटी टू आ जाएगा, ठीक है। और हुंडई का आ जाएगा आपका कितना, हुंडई का अगर देखोगे तो ये आ जाएगा आपका टू फोर्टी टू आ जाएगा, ठीक है, टू फोर्टी टू आ गया। अब हमें क्या बोला गया, सब सबका एवरेज निकालना है, तो एक काम करेंगे सबको जोड़ेंगे और फोर्टी नाइन को क्या कर देंगे उसमें से हटा देंगे, फोर्टी नाइन को क्या कर लेंगे हम लोग हटा लेंगे। यहाँ पर क्या करेंगे सबको हम लोग जोड़ लेंगे और फोर्टी नाइन को क्या करना है उसमें से घटाना है। तो ये सबको जोड़ने पर आ जाता है आपका सेवन सिक्सटी टू, उसमें से फोर्टी नाइन को क्या कर लेंगे हम लोग माइनस कर लेंगे, फोर्टी नाइन को माइनस करने पे आ जाएगा सात सौ तेरह। अब इसको डिवाइड करेंगे पाँच से, क्योंकि पाँच कंपनीज है ना यहाँ पे, तो पाँच से हम लोग इसको डिवाइड कर देंगे, ये आ जाएगा आपका वन फोर्टी टू पॉइंट सिक्स आ जाएगा। कितना आ जाएगा वन फोर्टी टू पॉइंट सिक्स आ जाएगा। अब देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन बी जो है ना हमारा क्या है अप्रॉक्सीमेटली उसी के आसपास है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। समझ गए होगे इस चीज़ को, ठीक है। तो हमें एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लेना है, क्योंकि हमें पहले से ही बोला गया कि अप्रॉक्सीमेट निकालना है यहाँ पे, ठीक है। चलिए अब अगला देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है। अगला सवाल ये कि what should be have been the sales turnover of GM in 2012 and 13 to have shown an excess of the same quantum over 2011 to 12 as shown by the sales turnover of the Maruti। ठीक है, देखिए यहाँ पे हमें what should have been the sales turnover of GM का हमें क्या निकालना, सेल, सेल्स टर्नओवर निकालना है, ठीक है। बारह तेरह का निकालना, दो हज़ार बारह तेरह, to have an shown an excess of same quantum over 2011-12, same quantum से निकालना जो कि ग्यारह बारह में आपका हुआ है, किसका, मारुति में हुआ है, as shown by the sales turnover of Maruti, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम लोग मारुति में देख लेते हैं। तो मारुति में जब हम देखने जाते हैं तो मारुति कितना हो जाएगा, मारुति मारुति में जब हम देखने आएंगे तो यहाँ पर आपका कितना आपको एक तो है आपको कितना सेवन थर्टी वन पॉइंट कितना वन वन है, इसमें से माइनस करेंगे हमारा आ जाएगा six eighty one point nine eight, ठीक है। इन दोनों को जब हम लोग माइनस करते हैं तो माइनस करने पे आ जाएगा हमारा इतना यहाँ पे फोर्टी नाइन पॉइंट वन थ्री आएगा, ठीक है। कितना आ जाता है फोर्टी नाइन पॉइंट वन थ्री आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है। अब हमें जीएम में निकालना है, ठीक है, जीएम कंपनीज में हमें निकालना है, क्या निकालना है, to have an excess same quantum, उसी क्वांटम से हमें निकालना है जीएम कंपनी में। तो जीएम कंपनी में जब हम लोग देखते हैं तो जीएम कंपनी में कितना आपको 750 से कितना आपको 913 है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग इसका माइनस कर लेते हैं 913 दशमलव कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे 63 और इसमें से माइनस हो जाएगा 750.31, ठीक है। और इन दोनों को जब हम माइनस करेंगे तो माइनस करने के बाद ये आ जाता है आपको 163.32, ठीक है। कितना आएगा 163.32। अब हमें जो निकालना है जीएम का जो निकालना है, हमें वैल्यू निकालना है, सेल्स टर्नओवर निकालना है। तो जीएम का जो सेल्स टर्नओवर निकलेगा तो जीएम का कितना है पहले तो आपको 750 है, 750.31, ठीक है। और इन दोनों का डिफरेंस से कितना आ गया ये 163.32 और यहाँ पर आ जाएगा कितना ये 49.13। अब इन सबको क्या कर लेंगे हम लोग, जोड़ देंगे, ठीक है। इन सबको क्या करते हैं हम लोग, जोड़ देते हैं। तो जोड़ने के बाद आ जाएगा ये आपका nine sixty two point seven six, nine sixty two point seven six आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, डी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक, समझ गए इस सवाल को, ठीक है। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल है कि which of the company shows the maximum percentage difference in the sales turnover between the two years, ठीक है। मैक्सिमम जो सेल्स टर्नओवर हुआ है इन दो सालों के बीच में वो हमें यहाँ पे बताना है। तो एक एक करके कंपनी का दे रखा गया। जैसे सबसे पहले अगर देखोगे तो सबसे पहले दे रखा गया होंडा का दे रखा गया, ठीक है। तो अभी भी हमें वही काम करना है कि अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लेना है। तो होंडा यहाँ पे हमारा, ठीक है, होंडा यहाँ पे कितना हो गया आपका, ये आप इसको हम लोग कितना ले लेंगे, एट फोर्टी एट ले लेंगे और इसको 1123 ले लेंगे, ठीक है, अप्रॉक्सीमेट लेंगे। तो 1123 हो गया और माइनस हो जाएगा यहाँ से एट फोर्टी एट और डिवाइडेड बाय में कितना आ जाएगा eight forty eight. Sales turnover लेना हमें, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका, इन दोनों को माइनस करेंगे, ये आ जाएगा आपका टू सेवेंटी फाइव और बटे में एट फोर्टी एट, ठीक है। और इंटू जब हंड्रेड करो तो क्या आएगा आपका, परसेंटेज में आएगा, परसेंटेज ही निकालना। तो देखो अब इतना हमें कैलकुलेशन नहीं करना, आप एक अंदाज़ा ले लो कितना आ जाएगा। ये फोर से आपका डिवाइड हो सकता है, नीचे वाला नहीं हो सकता ना, वो ज़्यादा ही हो जाएगा, तीन से ये हमारा हो सकता है, ठीक है। तो एक अप्रॉक्सीमेट अगर हम देखते हैं तो तीन से थ्री टू या सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो लगभग जो आएगा यहाँ पे ये कितना आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका यहाँ पे अगर ये ध्यान से देखा जाए हमें तो ये लगभग जो आएगा, ये लगभग आएगा आपको तीस परसेंट के करीब आएगा, ठीक है। लगभग कितना है, तीस इकतीस परसेंट के करीब आएगा, ठीक है, होंडा वाला। और ये बी वाला देख लेते हैं, तो बी वाले में हमारा क्या है आपको जीएम का है, तो जीएम का देखा जाए तो ये आ जाएगा आपका नौ सौ चौदह ले लेते हैं, नौ सौ चौदह माइनस ये हो जाएगा आपका सेवन फिफ्टी ले लेते हैं, और नीचे में भी आ जाएगा आपका सेवन फिफ्टी। तो यहाँ से इन दोनों को जब हम लोग माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा आपका वन सिक्सटी फोर और बटे में कितना है सेवन फिफ्टी इंटू हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। अब परसेंटेज यहाँ से निकालना है, तो अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो ये फोर फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, फोर वन चार पाँच छः, ये करीबन आपका ट्वेंटी परसेंट के करीब आएगा, ठीक है। ये करीबन कितना आएगा आपका ट्वेंटी परसेंट के करीब आएगा, ठीक है, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव के बीच में आएगा। अब सी वाला देख लेते हैं, सी वाला में कितना आपको हुंडई का देखना है, तो हुंडई का अगर जब हम देखने आते हैं तो हुंडई का कितना आ जाएगा आपको नाइन सिक्सटी थ्री ले लेते हैं और माइनस कितना हो जाएगा, माइनस हो जाएगा आपका सात सौ इक्कीस और बटे में कितना आ जाएगा वो सात सौ इक्कीस ले लेते हैं, ठीक है। ये आ जाएगा आपका कितना टू फोर्टी वन और बटे में आ जाएगा आपका सेवन ट्वेंटी वन, ठीक है, और इंटू हंड्रेड कर लोगे तो ये अगर आप देखते हो तो ये करीबन तीन से चला जाएगा, तो वन बाई थ्री हो रहा है, तो ये आ जाएगा आपका thirty three point three three percent के करीब आएगा, ठीक है। ये भी एक अप्रॉक्सीमेटिव वैल्यू है। डी में आया था मारुति में, तो मारुति में अगर हम लोग देखते हैं तो मारुति में अगर हम देखेंगे तो ये हो जाएगा सेवन थर्टी वन माइनस हो जाएगा सिक्स एटी टू और नीचे में भी हो जाएगा सिक्स एटी टू हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपका फिफ्टी वन और नीचे आपको सिक्स एटी टू है। तो ये देख के ही लग रहा है इसका जो परसेंटेज आएगा ना बहुत ही कम आने वाला, बहुत ही लो आने वाला। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो सी वाला जो है इसका परसेंट क्या आ रहा है आपका, सेल्स टर्नओवर ज़्यादा आ रहा है। तो सी वाला कौन सा ऑप्शन है आपका, हुंडई का ऑप्शन है। तो हुंडई वाले में क्या है आपका सेल्स का टर्नओवर ज़्यादा है as compare to other companies, ठीक है। चलिए अब अगला सवाल देख लिया जाए। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। अगला सवाल है कि what is the percentage change in the overall sales turnover of the five companies together between 2011 to 12 and 2012 to 13, ठीक है। अब देखिए परसेंटेज चेंज निकालना आपका ओवरऑल सेल्स में निकालना, turnover of the five company, चाहे पाँचों कंपनी का 2011-12 और 12-13 में, ठीक है। तो 11-12 में देख लेते हैं, 11 से लेके 12 का हम लोग देख लेते हैं सबसे पहले। तो 11 से 12 में देखोगे सारे कंपनीज का देखना हमें, तो सबका क्या लोगे एक अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लेके। तो होंडा से शुरू करते हैं तो ये हो जाएगा आपका ग्यारह सौ तेईस हो जाएगा, ठीक है। ये एक अप्रॉक्सीमेट लेते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा। इसके बाद हो जाएगा आपका नौ सौ चौदह इसका आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आ जाएगा ये सिक्स एटी टू, फिर उसके बाद हो जाएगा ये इलेवन सेवेंटी वन और फिर ले लेंगे हम लोग यहाँ से नाइन सिक्सटी थ्री, ठीक है।
इन सबको जोड़ देते हैं, इन सबको जोड़ने पे आ जाएगा आपका फोर एट फाइव थ्री, ठीक है। और उसके बाद आ जाते हैं हम लोग किसमें, बारह तेरह में आए थे, दो हज़ार बारह से तेरह के बीच में, ठीक है। दो हज़ार बारह तेरह के बीच में ले लेते हैं, तो ये सबसे पहले यहाँ शुरू करते हैं हम लोग, तो ये हो जाएगा एट फोर्टी एट, ठीक है। और फिर उसके बाद आ जाएगा सेवन फिफ्टी, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाएगा आपका सेवन थर्टी वन, ठीक है। फिर उसके बाद आ जाएगा कितना, वन ज़ीरो एट नाइन आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हो जाएगा आपका सेवन ट्वेंटी वन। इन सबको जोड़ लेते हैं तो इन सबको जोड़ने पे आ जाएगा फोर वन थ्री नाइन, ठीक है। Four one four eight five three है, फोर वन थ्री नाइन है, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है यहाँ पे, हमें तो परसेंटेज चेंज निकालना है, तो परसेंटेज चेंज चलिए निकाल लेते हैं। किसमें किसमें निकालना, ग्यारह बारह से बारह तेरह में, तो ग्यारह बारह से बारह तेरह में निकालना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका four eight five three minus four one three nine. नीचे हम लोग किसका लेंगे, फोर एट फाइव थ्री लेंगे, क्योंकि हमें बारह तेरह से इसमें निकालना था ना, ग्यारह बारह में, तो इंटू क्या कर लेंगे हम लोग यहाँ पे हंड्रेड कर लेंगे। ये जो आ रहा आपका, ये निकलने पे आता है आपका फोर्टीन पॉइंट सेवन वन आता है, ठीक है, फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंटेज आता है। तो इसके नियरेस्ट कौन सा आपका बी वाला ऑप्शन क्या आपको नियरेस्ट है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला वाला देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है और ये इस डीआई का अंतिम सवाल है। यहाँ पर क्या बोला गया कि what is the absolute change in the overall sales turnover of the five companies together between 2011 to 12 and 2012 to 13, ठीक है। ग्यारह से बारह और बारह से तेरह के बीच में जो एब्सोल्यूट चेंज हुआ ओवरऑल सेल्स का टर्नओवर में पांच कंपनीज का, वो हमें यहाँ पे बताना है। तो देखो यार अभी तो इससे पहले हम लोग यही चीज़ निकाले थे, ठीक है, यही चीज़ निकाले थे ना, फोर एट फाइव थ्री और फोर वन थ्री नाइन है। तो इस यही करते हैं हम लोग यहाँ पे फोर एट फाइव थ्री से माइनस कर देंगे हम लोग कितना, फोर वन थ्री नाइन का, ठीक है। इन दोनों माइनस करने पे आ जाएगा आपका सात सौ चौदह, ठीक है। कितना आ जाता है इन दोनों माइनस करने में, सात सौ चौदह। सात सौ चौदह के आसपास कौन सा आपको ए ऑप्शन क्या आपको सात सौ चौदह के पास है, तो ए ऑप्शन क्या हो जाना चाहिए यहाँ से करेक्ट हो जाना चाहिए। क्लियर है, समझ गए इस सवाल को, ठीक है। तो एट लास्ट दोस्तों, thank you so much for watching our video and best luck for your future.